Hello and welcome guys, स्वागत है आपका FANTASY DECENT CHALLENGER में। तो आज के इस वीडियो में हम लोग MCA MEN'S T20 INTER-STATE की बात करेंगे, जो कि मैच होगा यहाँ पर केलंथन वर्सेस सारावाक के बीच में। तो चलिए दोनों टीम के प्लेयर पर एक बार नजर कर लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से स्मॉल लीग में लेके जाएंगे, कौन से प्लेयर को हम लोग यहाँ से ग्रैंड लीग में पिक करेंगे, प्लस कौन सा प्लेयर हमारे लिए कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए बेस्ट चॉइस रहेगा, उसके बारे में बात कर लेंगे। पिच रिपोर्ट देख लेते हैं एक बार, लास्ट में हमारी फैंटासी टीम भी देख लेते हैं कि कौन से प्लेयर को हमें लेके जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। ये सारी डिटेल्स इसी वीडियो में कवर करेंगे। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो बात करें इस मैच की, इससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी कि यूट्यूब चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ये पूरी टूर्नामेंट हम लोग इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर कवर करेंगे। इसके साथ साथ यहाँ से आपको और भी कई सारे टूर्नामेंट्स के वीडियोस मिलने वाले हैं, जैसे कि हम लोग यहाँ पर असम टी ट्वेंटी कवर कर रहे हैं। इसके साथ साथ हम लोग यहाँ से कर रहे हैं कवर अजमन टी ट्वेंटी कवर कर रहे हैं, इसके साथ साथ वुमेन्स टी ट्वेंटी, मतलब ये सारे अच्छे मैचेस के वीडियो आपको यहीं पर मिलेंगे। तो यूट्यूब चैनल को सबसे पहले आपको सब्सक्राइब करना है, साथ ही में टेलीग्राम से भी जुड़िएगा, क्योंकि इस मैच की और आगे आने वाली सारे अच्छे मैचेस की फाइनल अपडेट और फाइनल मेरी स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग की जो भी टीम रहेगी वो मैं आपको telegram channel पर देने वाला हूँ। और टेलीग्राम से जुड़ने के लिए लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करते हैं इस मैच की, तो ये मैच सुबह में सात बजे ब्याउमेस ओवल कुआलालंपुर मलेशिया में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट वैसे तो इक्वली सपोर्टेड है, हालांकि रन ठीक ठाक बनते हैं, यहाँ पर एक सौ बीस से एक सौ तीस के आसपास स्कोर बन सकता है। चेजिंग रिकॉर्ड की बात करें तो सत्रह मैच के अंदर ओवरऑल ठीक ठाक यहाँ पर इक्वली आंकड़े हैं यहाँ पर भी, लेकिन यहाँ पर जीतने के मैक्सिमम चांसेस की बात करूँ तो जीतने के मैक्सिमम चांसेस यहाँ पर KEL के हैं। I think यहाँ पर अस्सी परसेंट ही जीतती हुई यही नजर आएगी, और वो क्यों वो मैं आपको आगे बताता हूँ, इनके बारे में एक डिटेल बताता हूँ मैं आपको, वो मैं आगे बताऊँगा। KEL की बात करते हैं जो कि तीन मैच खेली है, जहाँ से एक मैच वो जीती, दो मैच वो हारी है। ओपनिंग में मोहम्मद अरसलन के साथ यहाँ पर ची वांग जलाटी ने ओपनिंग करवाया। इंपॉर्टेंस की बात करूँ तो देखो Mohammad Arsalan very important pick रहेंगे डेफिनेटली। लास्ट मैच के अंदर मैंने इनको वाइस कैप्टनशिप भी दी थी, हालांकि, अ, इसके बाद मैंने चेंज किया था और दूसरे, अ, प्लेयर को मैंने वाइस कैप्टन दिया था, हालांकि उन्होंने भी काफ़ी अच्छा एडवांटेज दिया था। तो आगे भी हमारे लिए एज अ प्लेयर के साथ कैप्टन और वाइस कैप्टनशिप के लिए इस मैच के लिए सबसे बेस्ट पिक यहाँ पर मोहम्मद अरसलन है। इनके अलावा ऐसे ची वांग जलाटी जो कि पिछली दोनों मैच के अंदर हमारी टीम के अंदर है विकेट कीपिंग सेक्शन से, आगे भी हम लोग इनको लेके जाएंगे। इनके अलावा से फिक्री मकरम की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर चौबीस रन किए, ओवरऑल तेईस मैच के अंदर करीबन सोलह के एवरेज से दो सौ साठ रन है। ओवरऑल ठीक ठाक प्लेयर है, टीम के कप्तान भी है। रिस्क लेना <clears throat> रिस्क लेना चाहो तो इस प्लेयर के ऊपर ले सकते हैं। बाकी एक बड़ा रिस्क आपको यहाँ पर लेना है हैरिल हरिसन, काफ़ी अच्छा प्लेयर है यहाँ पर इक्कीस मैच में करीबन पच्चीस के वजह से तीन सौ सतहत्तर रन है, जिसमें से एक हाईएस्ट इनकी पारी है अट्ठावन रन की। लास्ट मैच के अंदर कुछ खास नहीं किया, लेकिन अगर रेगुलर खेलेगा तो यहाँ पर एक बड़े परफॉर्मेंस की उम्मीद है। ये आपके लिए एक ट्रम्प कार्ड है, समझ लीजिएगा आपको ये इसको अच्छे से। इसके अलावा ऐसे हमजा बिन पग्गी इंपॉर्टेंस रहने वाले लास्ट मैच के अंदर एक ओवर्स की गेंदबाजी भी करवाई। हालांकि रेगुलर ओवर्स करवानी चाहिए, क्योंकि पिछली टूर्नामेंट अगर आप लोग देखोगे तो वहाँ पर रेगुलर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा रहे थे, तो आगे भी इनसे उम्मीद है कि ये दो से तीन या फिर तीन से चार ओवर्स की गेंदबाजी करवा रहे हैं। प्लस बैटिंग से तो यहाँ पर अच्छा खासा कर ही रहे हैं, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे हमजा बिन पग्गी।
मोहम्मद फैज़ अहमद नसीर की बात करते हैं जो कि ठीक ठाक है यहाँ पर, इनको तो आप लोग जीएल वगैरह में ट्राई करोगे। बाकी Mohammad Azri Azhar very important pick रहेंगे, डेफिनेटली लेके जाना है। विकेट टेकर गेंदबाज है और रिसेंटली तो ज़बरदस्त फॉर्म में यहाँ पर चार विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट, दो विकेट और यहाँ पर तीनों ही मैच के अंदर एक एक विकेट निकाला, तो भाई लेके जाना बनता है। रजली पिछले तीनों मैच के अंदर विकेट निकाल रहे हैं और यहाँ पर अकीब जावेद, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बताया कि मैंने यहाँ पर वाइस कैप्टन चेंज किया था, तो मैंने यहाँ पर वाइस कैप्टन किया था लास्ट मैच के अंदर अकीब जावेद को, जिन्होंने दो विकेट निकाले। ये बंदा है स्पेशली गेंदबाज, लेकिन इनका नाम जो दिखेगा वो आपको बैटिंग सेक्शन से दिखेगा, ध्यान रखिएगा इस प्लेयर को। और कैप्टन और वाइस कैप्टन कर सकते हैं, रिसेंटली ज़बरदस्त फॉर्म में। और पहले गेंदबाजी अगर आती है यहाँ पर KEL की पहले गेंदबाजी आती है तो, तो डेफिनेटली यहाँ पर अकीब जावेद को ही हमें कप्तान करना है। काफ़ी अच्छा प्लेयर है, रेगुलर एडवांटेज देगा ऐसे बॉलिंग से। तो इनके अलावा ऐसे रजली इंपॉर्टेंट है यहाँ पर मोहम्मद अजरी अजहर। वैसे भी हमें सामने वाली टीम से ज़्यादा प्लेयर्स चाहिए नहीं, I think हम लोग अगर ड्रीम इलेवन में खेलेंगे तो मैक्सिमम हम लोग यहाँ पर एक से दो प्लेयर लेंगे और अदर एप्लीकेशन में खेलेंगे तो फिर हमें चार प्लेयर लेने पड़ेंगे, बाकी तो यहाँ पर वही रहेगा। नवीद अहमद को भी हम लोग लेके जाएंगे, लास्ट में के दो विकेट निकाली थी और यहाँ पर भी उम्मीद है इनसे बॉलिंग से, तो यहाँ पर इनको भी लेके जाएंगे। स्टार्टिंग ओवर्स की बात करूँ तो मोहम्मद अजरी अजहर के साथ मोहम्मद अरसलन, डेथ ओवर्स में यहाँ पर मोहम्मद अजरी अजहर के साथ मोहम्मद अरसलन डेथ में भी डालेंगे। और इनके अलावा बेंच में से भी कोई भी प्लेयर खेलेगा तो इनके स्टार्ट्स और अपडेट वगैरह telegram channel पे ही दी जाएंगे आपको, तो जल्दी से telegram channel को ज्वाइन करना है। लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। बात करें हम लोग यहाँ पर टीम SAR की। SAR ने तीन मैच खेली, एक जीती और दो मैच हारी। ओपनिंग में यहाँ पर खैरी हमजी बुशरी के साथ यहाँ पर विक्टर ग्रेहाम ने ओपनिंग करवाया। देखो यहाँ पर इनका बैटिंग से कोई उम्मीद नहीं है मुझे, एक दो प्लेयर को अगर छोड़ दे तो। हालांकि ये देखो ये प्लेयर काफ़ी अच्छा है यहाँ पर, विक्टर ग्रेहाम की बात करो तो ओवरऑल प्लेयर ज़बरदस्त है। यहाँ पर बाईस मैच के अंदर करीबन उनचालीस के एवरेज से छः सौ से ज़्यादा रन है। रिस्क लेना चाहो तो आप लोग ले सकते हैं, बाकी परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं। बुशरी को तो मैं अभी के लिए सजेस्ट करूँगा नहीं। थिक्षाणा प्रभज्ञा लियानागे की बात करते हैं जो कि पहली मैच के अंदर वन डाउन खेले थे, जीरो पे आउट हो गए, एक विकेट निकाला चार ओवर्स की गेंदबाजी करते हुए। दूसरी मैच की बात करूँ तो ये आठवें नंबर पर खेले, वहां पर भी वो जीरो पे आउट हो गए, चार ओवर्स की गेंदबाजी करवाई जहां पर वो विकेट लेस रहे। लास्ट मैच के अंदर एक बार फिर से वन डाउन में आए, एक रन किया, चार ओवर्स की गेंदबाजी की जहां पर विकेट लेस रहे। रिस्क लेना चाहो तो ले सकते हैं। बाकी यहाँ पर Kenny Kong Yang Cheng very important pick रहेंगे, डेफिनेटली लेके जाना है। पहली मैच के अंदर बंदे ने ज़बरदस्त प्रयास किया था अपनी टीम को जिताने के लिए और वो उसमें सफल भी रहे थे, लेकिन आगे की बात करूँ तो इसके बाद इनका कोई खास परफॉर्मेंस नहीं है। हालांकि लास्ट मैच के अंदर एक विकेट अच्छी निकाली इन्होंने, तो वेरी इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। यहाँ से आप लोग मोहम्मद हरीज अफरान सुलही को ले सकते हैं क्योंकि ये डेथ ओवर्स में गेंदबाजी भी करता है, बैटिंग से ऊपर भी आता है और बैटिंग से ठीक ठाक किया भी है इन्होंने, तो यहाँ पर इनको लेके जाएंगे। इनके अलावा से Vishwa Lakruwan very important pick definitely लेके जाना है। यही एक प्लेयर है जो कि यहाँ पर इस टीम को बचा सकता है, यहाँ पर विश्वा लकरुवन, इनसे मुझे उम्मीद हमेशा रहेगी।
इसके अलावा ऐसे मैक्सवेल अनक स्टीफन बेला की बात करते हो तो इनको आप लोग जीएल में ट्राई करोगे। बाकी यहाँ पर हजरुल ईरानी एम शाबानी की बात करो तो ये ओके ओके रहेंगे, ये भी आपको जीएल में ट्राई करना है। बाकी हरित शाइपी की बात करते हैं जो कि लास्ट मैच के अंदर दो ओवर्स की गेंदबाजी करवाई, जहाँ पर एक विकेट निकाला था। बाकी ओवरऑल कोई जानकारी मिले नहीं, हालांकि अगर आगे भी खेलेंगे यानी कि कल खेलेंगे तो इनके ओवरऑल जो भी रिकॉर्ड्स वगैरह रहेंगे वो मैं आपको telegram channel पे दे दूंगा। बाकी मोहम्मद इकमल गबीन की बात करते हैं, ये विकेट कीपर बल्लेबाज है और विकेट कीपिंग सेक्शन में दिखेगा आपको, लेकिन परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं तो ऐसे रिस्की रहेंगे, जीएल में ट्राई करोगे। बाकी ऐसे बात करते हैं ऐसे प्रमुख सिद्धेश लियाना के, जो कि टीम के कप्तान है, लेकिन परफॉर्मेंस कुछ खास है नहीं। हालांकि लास्ट में बीस रन की अच्छी बल्लेबाजी की इन्होंने, लेकिन क्रमांक ग्यारहवां रहा। हालांकि बैटिंग इनकी आएगी, वो ग्यारहवें नंबर पर खेले या फिर सब्सटीट्यूट में आके खेलेगा, हालांकि सब्सटीट्यूट है नहीं यहाँ पर, लेकिन ग्यारहवें नंबर पर भी आएंगे, लेकिन फिर भी इनकी बैटिंग आएगी क्योंकि विकेट गिरने वाले हैं। स्टार्टिंग में यहाँ पर विश्वा लक्रुवन और यहाँ पर टी पी लियानागे ने स्टार्ट करवाया। डेथ ओवर्स में यहाँ पर M A M H A सुल्खी और के एच बुसरी ने ओपनिंग करवा डेथ ओवर्स में गेंदबाजी की। बाकी कोई भी खेलेगा तो इनके स्टैट्स वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगे आपको, अपडेट वगैरह टेलीग्राम में मिलेंगी। यहाँ पर मैंने आपको ऊपर बताया कि इस टीम के बारे में कुछ आपको बताता हूँ। लास्ट मैच की बात करूँ तो लास्ट मैच इनकी काफ़ी ख़राब गई। ख़राब मतलब इन्होंने पहले गेंदबाजी की तो सामने वाली टीम ने कितने रन किए, 294। गजब, आप यकीन नहीं करोगे, 294 रन किए थे सामने वाली टीम ने इस टीम के सामने। और ये टीम चेज करने उतरी और ये टीम सिर्फ 63 रन के अंदर ऑल आउट हो गई। कल के दिन की बात करूँ तो ओवरऑल ये 231 रन से मैच हार के आ रही है। तो इसके लिए मैंने आपको ऊपर ही बताया कि इनके जीत हारने के मैक्सिमम चांसेस है 80 से 90 परसेंटेज ये हारती हुई नजर आएगी, क्योंकि कुछ खास है नहीं यहाँ पर। और जो भी है यहाँ पर टॉस इंपॉर्टेंस रहेगा, अगर टॉस के ऊपर ही हम लोग टीम बनाएंगे। अभी के लिए देख लेते हैं हमारी फैंटासी टीम कौन सी रह सकती है, कौन से प्लेयर को लेकर जाना है और कौन से प्लेयर को हम लोग ऐसे ड्रॉप कर सकते हैं। तो विकेट कीपिंग सेक्शन से जी सी जलाटी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और बाकी बैटिंग सेक्शन की बात करूँ तो मोहम्मद अरसलन है, इनके अलावा से के कौन यांग चेंग हमारी टीम के अंदर रहेंगे और अकीब जावेद है। इसके अलावा यहाँ पर मकरम को ट्राई कर सकते हैं, यहाँ पर अच्छा प्लेयर है, भरोसा कर सकते हैं। सामने वाली टीम से कुछ ज़्यादा बैटिंग से उम्मीद है नहीं। बाकी ऐसे V Graham, Victor Graham player overall अच्छा है, I think अगर अच्छा खेल गया तो पच्चीस तीस रन बना के दे सकता है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में यहाँ पर एन अहमद है, हमजा बिन पग्गी है और यहाँ पर एच शाइपी हमारी टीम के अंदर रहेंगे। और बाकी बॉलिंग सेक्शन में यहाँ पर विश्वा लकरुवन है, टी प्रभज्ञा लियानागे और यहाँ से एम मथाथिर मोहम्मद रमली रजली रहेंगे और यहाँ से मोहम्मद अजरी अजहर रहेंगे हमारी टीम के अंदर। बाकी टीम की बात करें तो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, कप्तान रहेंगे हमारे ऐसे मोहम्मद अरसलन, वाइस कैप्टन रहेंगे अकीब जावेद। अगर यहाँ पर KEL पहले बॉलिंग करवाएंगी तो उस कंडीशन में हमारे कप्तान रहेंगे यहाँ पर अकीब जावेद, वाइस कैप्टन रहेंगे यहाँ पर अरसलन। ये चेंज करूंगा। बाकी पब्लिक चॉइस है यहाँ पर एन अहमद, इनको भी आप लोग कर सकते हैं, ये भी एक विकेट टेकर गेंदबाज है, इनके ऊपर भी पूरा भरोसा कर सकते हैं।
बाकी देखो टीम कुछ इस तरह से रहेगी, इसमें कुछ बदलाव वगैरह रहेंगे या फिर कुछ चेंजेस वगैरह रहेंगे, तो जो भी फाइनल टीम रहेगी वो मैं आपको टेलीग्राम में देने वाला हूँ। तो जल्दी से telegram channel को ही ज्वाइन करना है, लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दी हुई है और आप लोग को उसी लिंक से telegram channel को ज्वाइन करना है। वीडियो अगर अच्छा लगे तो वीडियो को आप लोग लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो और यूट्यूब चैनल को भी सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आगे आने वाली और अच्छे मैचेस के वीडियो आपको इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर मिलने वाले, तो उसी कारण से आपको यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है। बाकी आप लोग पूरा वीडियो देखो, अच्छे से एनालिसिस करो, सारे प्लेयर्स के बारे में मैंने डिटेल से बताया हुआ है, तो अच्छे से वीडियो को देखोगे तो अच्छे से समझोगे, अच्छे से समझोगे तो अच्छी सी टीम बनाओगे और अच्छी सी टीम बनाओगे तो अच्छी खासी विनिंग करते रहोगे। तो आप लोग करते रहो वही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।